What's up my VCians? बच्चे बहुत बार jee के पेपर में, NEET के पेपर में ऐसे क्वेश्चन आते हैं जहां पर आपको कहीं ना कहीं ILECTRONEGATIVITY की वैल्यूज याद रखनी होती है। इवन जब आप ऑर्गेनिक के क्वेश्चंस करते हैं, ऑर्गेनिक में आपको पता होना चाहिए कि कौन सा ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, कौन सा कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है। क्यों? क्योंकि वहां पर इंडक्टिव इफेक्ट के क्वेश्चंस हम करते हैं। तो घबराने की जरूरत नहीं है, वैल्यूज रटनी नहीं है। बहुत ही आसान सा एसवी शॉर्टकट आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, देखते हैं चमकेगा या नहीं चमकेगा। देखिए बच्चे, ये हमारे मोस्ट कॉमन एलिमेंट्स हैं जिनकी ILECTRONEGATIVITY अपने को आनी चाहिए। सबसे पहले अगर मैं हाइड्रोजन के साथ स्टार्ट करती हूँ बच्चे, ये आपको पता है, आपने, अ, आई थिंक क्लास सेवन्थ एट से ही पढ़ना शुरू कर दिया था, हाइड्रोजन की ILECTRONEGATIVITY 2.1 होती है, ये आपको पता है। अब बाकियों की कैसे याद रखनी है, ध्यान से सुनना। फ्लोरीन मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव है, आपको पता है कि मैम इसकी ILECTRONEGATIVITY सबसे ज्यादा है 4.0। अगर मैं पॉलिंग स्केल की बात करूं, ILECTRONEGATIVITY 4.0। अब आपने पता है क्या करना है, जैसे जैसे आप एक कदम पीछे आएंगे ना, 0.5 नंबर काटते जाना। क्या बोल रही हूं मैं, जैसे जैसे आप पीछे आएंगे 0.5 काटते जाना। तो इसकी ILECTRONEGATIVITY 4, इसकी कितनी 3.5, इसकी कितनी 3, इसकी कितनी 2.5, इसकी कितनी 2, इसकी कितनी 1.5, लिथियम की कितनी 1। चमका, ILECTRONEGATIVITY सेकंड पीरियड वालों की चमक गई। अब हम थर्ड पीरियड की बात करते हैं। देखो सेकंड पीरियड में जब हम पीछे जा रहे थे कितने का घाटा किया था, 0.5 का। जब आप सेकंड से थर्ड पीरियड में आएंगे सबसे पहले एक का घाटा करना है। अगर फ्लोरीन की 4 थी तो क्लोरीन की कितनी है बच्चे, 3। फ्लोरीन की 4 थी तो क्लोरीन की कितनी, 3। अब जब आप पीछे जाएंगे ना, पहले तो आप 0.5 का घाटा करो जैसे पिछली बार किया था, तो ये 3 है तो ये कितनी होगी, 2.5। अब हम 0.4 का घाटा करेंगे तो 2.5 में से 0.4 गया, कितना आया 2.1, समझ गए। अब कितने का घाटा करना है, 0.3 का। 0.3 के घाटे करते जाओ तो 2.1 में से 0.3 गया 1.8, फिर 0.3 माइनस करोगे 1.5, फिर 0.3 माइनस करोगे 1.2, फिर 0.3 माइनस करोगे आंसर कितना आ जाएगा 0.9। चमका। अब ध्यान से देखना, क्लोरीन से ब्रोमीन के साइड आएंगे तो 0.2 का घाटा यानी कि 2.8, यहां से और नीचे आएंगे 0.2 का घाटा यानी कि 2.6। तो ये देखो जितने भी एलिमेंट्स जो इतने इंपॉर्टेंट हैं, इतने मोस्ट कॉमन हैं कि यहीं से सवाल आपसे पूछे जाते हैं। मेरे ख्याल से ये शॉर्टकट अगर आपको चमक गया होगा तो देखो ILECTRONEGATIVITY की वैल्यूज आपने फटाफट, कितना मिनट, 1 मिनट लगा होगा और पूरी की पूरी ILECTRONEGATIVITY की वैल्यूज आपको याद हो गई हो। अगर कॉन्सेप्ट अच्छा लगा, अगर कॉन्सेप्ट चमका तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, नोटिफिकेशन पे क्लिक कर देना सो that जब भी मैं नेक्स्ट ऐसा शॉर्टकट अपलोड करूं तो आपके पास तुरंत आ जाए। मिलेंगे अगले शॉर्टकट में, टेक केयर, बाय बाय।